Hello dosto, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस video में हम सीखने वाले हैं आप अपना health insurance card check करना। बहुत इजी है, बहुत आसान है। खास करके ये video उन भाइयों के लिए है जो हमारे भाई सऊदी अरब में रह रहे हैं। पहले क्या होता था, जब भी आपका health insurance card बनता था तो आपको फिजिकली एक कार्ड मिलता था और उस पर लिखा भी होता था एक्सपायरी डेट और इशू डेट। अभी क्या है कि आपका जो health insurance card है वो आपके इकामा से अटैच है, तो ऐसे में आपको दिक्कत हो जाता है कि कैसे पता करें कि उस पर एक्सपायरी डेट क्या है और आपके जो कार्ड है उस पर कितने परसेंट छूट है, यानी कितने परसेंट डिस्काउंट है। तो आज की इस video में हम सीखेंगे ऑनलाइन चेक करना। तो चले चलते हैं दोस्तों, हम सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव video आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो चले चलते हैं, सीखते हैं।
Hello dosto, अब हम आ गए लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो आप चाहें तो मोबाइल फ़ोन से भी चेक कर सकते हैं, सेम प्रोसेस है। तो सबसे पहले आप चले जाएंगे गूगल ब्राउजर पे या क्रोम ब्राउजर पे। तो हम सिंपली गूगल ब्राउजर को ओपन कर लेंगे और यहाँ आप देख सकते हैं गूगल और यहाँ गूगल सर्च बार। तो सिंपली आपने गूगल सर्च बार में इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन लिख करके सर्च कर लेंगे। आप नीचे देख सकते हैं इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन, तो ये लिख करके आप सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला वाला वेबसाइट आप देख रहे हैं दोस्तों, इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन इंक्वायरी, तो आप उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन आप कर लेंगे, डाउन कर लेंगे, डाउन कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं पहले नंबर पे आइडेंटिटी नंबर, तो यहाँ पे आप अपना इकामा नंबर लिख लेंगे जिसका भी आप चेक करना चाहते हैं। आइडेंटिटी नंबर लिखने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों कोड और कुछ नंबर दिखने को मिल जाएगा four two nine six three eight. तो ये कोड अगर आपको समझ में नहीं आता तो यहाँ आप देख सकते हैं, उस पर क्लिक करके रिफ्रेश भी कर सकते हैं, तो फिर दूसरा कोड आ जाएगा। तो सिंपली ये कोड आप यहाँ पे लिख लेंगे। कोड लिखने के बाद सिंपली यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों ओके, तो आप ओके पे क्लिक कर लेंगे। ओके पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन आप कर लेंगे, डाउन कर लेंगे, डाउन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका इंश्योरेंस कार्ड का सबसे पहले आपका जो इंश्योरेंस कार्ड कौन सी कंपनी का है वो देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं मेडिकल नेटवर्क, तो उसका नंबर देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं आइडेंटिटी नंबर और यहाँ आपका इकामा नंबर देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं पॉलिसी नंबर, तो यहाँ पे आपका पॉलिसी नंबर देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ आप देख सकते हैं क्लास, यानी आपका जो कार्ड है कौन सा कैटेगरी का है, यानी किस टाइप का, तो वो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सी टाइप का है, तो यहाँ पे ये देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं जेंडर, तो आपका यहाँ पे जेंडर देखने को मिल जाएगा।
फिर उसके बाद यहाँ देख सकते हैं दोस्तों डिडक्टेबल रेट, और यहाँ पे आप देख सकते हैं बीस परसेंट, तो आपका जो भी डिडक्टेबल रेट होगा वहाँ पे शो करने लगेगा। जैसे मेरे कार्ड पे बीस परसेंट है डिडक्टेबल रेट, ठीक है दोस्तों। कई दोस्तों को डिडक्टेबल रेट नहीं मालूम है दोस्तों, तो मैं बता दूं डिडक्टेबल रेट वो होता है दोस्तों जो आपको पेड करना होता है जितना, जैसे आप दो, जैसे फर्ज करो आप मेडिकल स्टोर में जाते हैं, सौ रियाल का अगर आपका दवा या मेडिसिन आता है तो उसमें आपको बीस परसेंट पेड करना, उसके बाद अस्सी परसेंट जो है वो आपका Bupa इंश्योरेंस कंपनी पेड करेगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं मैक्सिमम लिमिट, तो वो देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों अपलोड डेट, तो यानी आपका इंश्योरेंस कार्ड कब बना वो तारीख यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद देख सकते हैं insurance expiry date, तो आपका जो इंश्योरेंस कार्ड है वो कब एक्सपायर होगा वो देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं बेनिफिशरी टैब देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैन, फिर उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बेनिफिशरी नंबर, तो यहाँ पे आपका बेनिफिशरी नंबर देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपना इंश्योरेंस कार्ड चेक कर सकते हैं दोस्तों। किसी तरह का डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.